नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि Ladakh में अभी हाल ही के अंदर विरोध प्रदर्शन देखने को मिले हैं। अब ये विरोध प्रदर्शन जो हमें देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर Ladakh क्या कह रहा है कि उनको संविधान की छठी अनुसूची के अंदर शामिल किया जाए, यानी कि Sixth Schedule के अंदर Ladakh को शामिल किया जाए। अब यहाँ पर सरकार कह रही है कि हम आपको Sixth Schedule तो नहीं दे सकते, लेकिन Article 371 ये तो हम आपको दे सकते हैं। तो आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि एक तो Ladakh में विरोध प्रदर्शन चल क्यों रहे हैं, साथ ही साथ सरकार Sixth Schedule क्यों नहीं दे सकती और Article 371 क्यों दे रही है, और इस Article 371 में क्या आता है, Article 370 से ये कैसे अलग है। क्योंकि 5 अगस्त 2019 को 370 की जो धारा है, यानी Article 370 है जो एक तरीके से रिपील किया गया था 5 अगस्त 2019 को, जिसके तहत जम्मू कश्मीर को स्टेटहुड का दर्जा छीनते हुए एक तो Article 371 खत्म, 370 खत्म ही कर दिया, जहां पर ये खुद का संविधान हुआ करता था जम्मू कश्मीर के अंदर, वो खत्म करते हुए यहाँ पर जम्मू कश्मीर का स्टेटहुड का भी दर्जा इससे छीन लिया, यानी कि इसको राज्य के बजाय इसको यूटी बना दिया और Ladakh को भी यूटी बना दिया। लेकिन जो जम्मू एंड कश्मीर को जो यूटी बनाया गया, तो यहाँ पर इसको लेजिस्लेटिव असेंबली दे दी गई, यानी कि लोक विधानसभा यहाँ पर इनको दे दी गई कि आप यहाँ पर क्या होंगे, इलेक्शन होंगे, इलेक्शन होंगे, आप अपनी तरफ से एक मुख्यमंत्री यहाँ पर चुन सकते हैं। लेकिन यूटी बनाया गया Ladakh को विदाउट लेजिस्लेटिव असेंबली के। तो ये भी हम देखेंगे कि कितनी हमारे देश के अंदर यूनियन टेरिटरीज हैं, कहाँ कहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली है यूनियन टेरिटरी के अंदर। और यहाँ पर मेन जो चीज़ है इस वीडियो की कि 371 Article क्या है, ये कैसे स्केड्यूल Sixth Schedule से अलग है और यहाँ पर विरोध प्रदर्शन क्यों हो रहे हैं, इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत तसल्ली से उसको खुद भी पढ़ सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं। यह सारे सोर्सेज जो हैं वो न्यूज़पेपर से उठाए गए, मेरी तरफ से मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया, ये तो एक डिस्क्लेमर मैंने आप लोगों को दे दिया। खैर, Ladakh के जो प्रतिनिधि है, एक रिप्रेजेंटेटिव है, यहाँ पर दो एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव आए हुए थे, एक ABL, ABL यानी कि Leh Apex Body, और एक आया था Kargil Democratic Alliance जिसको कहा गया KDA, KDA। इन दोनों के साथ सरकार ने बैठकर बातचीत की और बातचीत करते हुए इनको कहा कि आप टेंशन ना लीजिए, हम आपको 371 Article दे देंगे। इनको ये बात बोल दी और आश्वासन दिया है कि हम, हम आप जो आपकी जो चिंताएं हैं, एक्चुअल में जो Ladakh में है, मेन जो चिंता का कारण ये है कि ये जो कह रहे हैं, ये दोनों जो अलायंस यानी कि जो नो, दोनों ग्रुप हैं वो ये कह रहे हैं कि Ladakh के अंदर जो आपने क्या किया है, यूनियन टेरिटरी बना दिया। यूनियन टेरिटरी बना देने से अब यहाँ पर बहुत सारे बाहर के लोग आएंगे, कंपनीज यहाँ पर आएंगे, तो क्या कह रहे हैं कि वहाँ की नौकरियां, वहाँ की भूमि, वहाँ की जो संस्कृति है, उनकी चिंताएं बढ़ गई हैं कि भाई हमारी संस्कृति कहीं खराब ना हो जाए, हमारा कल्चर जो है वो एक तरीके से हम रिजर्व रखना चाहते हैं, उसकी सुरक्षित रखना चाहते हैं, वो कहीं खराब ना हो जाए, हमारी भूमि हमसे कोई छीन ले, छीन ना ले, हमारी नौकरियां हमसे कोई छीन ना ले। इन सब चीज़ों की इनको चिंताएं जो है वो सता रही हैं। अब सता रही हैं तो ये चाहते हैं कि देखिए आपने तो जम्मू जम्मू एंड कश्मीर को तो आपने एक तरीके से यूनियन टेरिटरी तो बनाया, लेकिन वहां पे आपने लेजिस्लेटिव असेंबली दे दी, लो वहां पर विधानसभा दे दी, वहां का जो कानून है वो वहां की चुनी हुई सरकार बनाएगी, लेकिन हमारे यहाँ कानून कौन बनाएगा? हमारे यहाँ कानून जो है एक तरीके से सेंटर से बन के आएंगे और यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव कोई होगा नहीं Ladakh के अंदर, यहाँ पे तो ब्यूरोक्रेसी चलेगी यानी नौकरशाही चलेगी। अब वो तो किसी के प्रति जवाबदेही होंगे नहीं, अगर उन्होंने काम नहीं किया तो हम आने वाले टाइम में कैसे वो सब चीजें सवाल उठा पाएंगे उनके खिलाफ? क्योंकि देखिए वो तो UPSC से आए हैं ना, जो भी यूनियन टेरिटरी के अंदर ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी के माध्यम से वहां पर प्रशासन चलाया जाता है, वो तो वहां पर पढ़े लिखे लोग एग्जाम दे के आते हैं। अब एग्जाम दे के आते हैं वो तो अलग अलग राज्यों से आते हैं, तो वो वहां की परिस्थिति को नहीं समझेंगे, परिस्थिति को नहीं समझेंगे तो वहां उनके अकॉर्डिंग नहीं चलेंगे। तो वो सब चीजें इनकी चिंताएं आ रही हैं कि आप कम से कम हमारी जगह को हमारे अकॉर्डिंग तो चलाने दीजिए ना। तो ये कह रहे हैं कि हमें Sixth Schedule में शामिल कर दीजिए, लेकिन सरकार कह रही है कि आप Sixth Schedule हमसे मत लीजिए, हम आपको Article 371 देंगे। तो मेन यहां पर कंसर्न बन के आता है, अरे कहाँ गया ये रहा, 371 versus Sixth Schedule, Sixth Schedule यहां पर ये बन के आता है हमारे सामने कि भैया 371 क्यों दे रही है सरकार, Sixth Schedule देने में क्या हर्ज है? जो ये बात बोली गई है कि हम आपको क्या दे देंगे, आपकी जॉब को आपको टेंशन है कोई बात नहीं, आपको आपकी जमीन की टेंशन है कोई बात नहीं, कल्चर की टेंशन है कोई बात नहीं, ये सारी चीजें जो है वो Article 371 कवर कर लेगा, लेकिन हम आपको Sixth Schedule नहीं देंगे। कहा क्या कि Sixth Schedule of the Constitution ये हम आपको नहीं दे सकते, वहां तक हम नहीं जा सकते। तो अब आते हैं, हम जान लेते हैं कि एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देख लेते हैं कि हमारे देश के अंदर यूनियन टेरिटरीज कितनी है। देखिए यूनियन टेरिटरीज की अगर हम बात करें तो हमारे देश के अंदर 8 यूनियन टेरिटरीज आती हैं, जम्मू एंड कश्मीर और Ladakh. जम्मू एंड कश्मीर तो एक होगी, Ladakh ही हमारे सामने दूसरी होगी, तीसरी नंबर यहाँ में दिल्ली, चौथे नंबर पे चंडीगढ़, दमन एंड दीव, दादर एंड नगर हवेली, ये एक है, पहले ये अलग अलग हुआ करती थी लेकिन दोनों को मिला के यहाँ पे एक कर दिया गया तो ये पांचवी होगी। लक्षद्वीप हमारे सामने छह हो गई, पुडुचेरी के हमारे सामने 7 होगी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह ये हमारे सामने आठवीं होगी। तो टोटल 8 यूनियन टेरिटरी है। यूनियन टेरिटरी का क्या मतलब होता है? केंद्र शासित प्रदेश। इसके नाम से ही समझ जाओगे, जो केंद्र के द्वारा शासित किए जाते हैं उनको केंद्र शासित प्रदेश कहा जाता है। क्लियर हुआ हमारे सामने। अब देखिए कुछ यूनियन टेरिटरी ऐसी है कि जहां पर इलेक्टेड गवर्नमेंट चलती है, जहां पर केंद्र नहीं बल्कि वहां के लोग अपने द्वारा एक प्रतिनिधि चुनते हैं और उसके माध्यम से वहां पर एडमिनिस्ट्रेशन वर्क करता है। जैसे कि दिल्ली, दिल्ली के अंदर केजरीवाल, आम आदमी पार्टी जो है वहां पर क्या कर रही है, अपने अकॉर्डिंग कानून बनाते हैं, अपने अकॉर्डिंग चीज़ें हैं वो वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अपने अकॉर्डिंग चला रहे हैं, चुनी हुई सरकार वहाँ पे चला रही है। तो हमारे सामने यहाँ पर तीन है, जम्मू एंड कश्मीर है, दिल्ली और पुडुचेरी है। लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में अभी इलेक्शन नहीं हुए, डीलिमिटेशन प्रोसेस हो गया, यानी परिसीमन हो चुका है, लेकिन आने वाले टाइम में यहाँ पे चुनाव हो जाएंगे और यहाँ पर भी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट हमें देखने को मिल जाएगी। लेकिन जो सरकार के द्वारा सीधे कंट्रोल के द्वारा माध्यम से चलाई जाती है वो यहाँ पर छह यूनियन टेरिटरी हमें देखने को मिल जाती है। I hope so ये चीजें क्लियर हो गई होंगी कि कहाँ पर चुनी हुई सरकार है और कहाँ पर चुनी हुई सरकार नहीं है। अब देखिए, कब कहते हैं कि क्या फर्क पड़ता है कि यहाँ पर अगर हम बिना चुनी हुई सरकार के ही या अगर सिस्टम चल रहा है तो क्यों नहीं चला सकते। देखिए क्या होता है कि जो जहाँ के स्थानीय लोग होते हैं ना, अब वो तो अपना कस्टम अपने अकॉर्डिंग चलाते हैं, उनको वहां पर रहने की एक तरीके से होता है ना कि हम वहीं रह रहे हैं, हमें हमारा कल्चर पसंद है, हमें हमारी ज़मीन पसंद है, हम बाहर का इंटरफेयर नहीं चाहते, उससे हमारा कल्चर जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो वो सब चीज़ें आती हैं, वो अपने आप को संरक्षित रखना चाहते हैं, वो नहीं होते भाई किसी के साथ उनको नहीं घुलना मिलना है, अपने में ही वो सीमित है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं, हमें भी उनकी एक तरीके से होती है ना कि जो उनकी इच्छाएं हैं वो कोई ये तो ना कह रहे कि हमें देश से अलग कर दो, वो ये सब चीज़ नहीं मांग रहे, वो कह रहे हैं कि हमें हमारा क्षेत्र हमारे अकॉर्डिंग चलाने दीजिए, वो इतनी सी मांग रख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो अपने क्षेत्र को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है, अपनी अपने लोगों की नौकरियों के लेकर लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है उस चीज़ को ले। तो यहाँ पर क्या है, अगर इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं होगी तो सुनिए, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो सीधा प्रशासन कर रही है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो ब्यूरोक्रेसी है वो तो अपना काम कर देंगे, लेकिन उनसे काम नहीं हुआ, अगर उन्होंने कोई करप्शन कर दिया तो ये जो लोग हैं वो किससे शिकायत करते फिरेंगे। लेकिन एज कंपेयर टू अगर हम यहाँ बात करें जहाँ लेजिस्लेटिव असेंबली है, जहाँ विधानसभा है, तो यहाँ क्या भाई लोगों को पता चला अरे इसने करप्शन किया, अगले पाँच साल बाद तो भैया इनका चुनाव चुनाव के अंदर वोट मांगने आना ही है, तो सर जो लोग क्या हैं वहां पर इनका सारा हिसाब कर देते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, जवाबदेही होते हैं। अब जवाबदेही उनको कहीं ना कहीं डर रहता है, अरे यार हमने काम नहीं किया तो लोग हमको निकाल देंगे, हमें आने वाले टाइम में वोट नहीं मिलेगा, सब वोट बैंक के लिए वहां पर काम करना पड़ता है, एक डर रहता है वहां पर। यहाँ पर किस बात का डर, भाई चुना हुआ व्यक्ति तोड़ना है यहाँ पर, यहाँ पे तो एक तरीके से खुद एग्जाम देके एग्जाम क्रैक करके आए हुए व्यक्ति है, उसको तो ऐसा नहीं है कि उसकी नौकरी चली जाएगी कोई अगर ये लोग शिकायत करेंगे, ऐसा कुछ तो होने वाला नहीं है वहां पर। तो ये एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक माना जाता है, क्लियर। तो एक चीज आपको यहाँ पर और ध्यान लेनी चाहिए कि जो पॉपुलेशन है Ladakh के अंदर ये 97%, 97%, मोर देन 97% कहेंगे कि वहां पर जो, एक मिनट, ट्राइबल ट्राइबल पॉपुलेशन कहा गया है कि जो Ladakh के अंदर जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो 97% है। अब ये क्यों मैंने ये फैक्ट लेकर आया, इसके पीछे भी एक रीजन है, अभी आगे हम वीडियो में चलेंगे वहां पर मैं आप लोगों को समझा दूंगा। तो यहाँ पर एसटी यानी शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, उनके ज़्यादातर जो नेम है बाल्टी, बेड़ा, बोट या बोटो जिसको कहा गया है, ब्रोकपा, I hope so मैं सही नाम ले रहा हूँ, द्रोकपा हो गया, दार्द हो गया, शाही हो गया, या चांगपा, घारा, मोन, पुरिकपा, ये जो जो वहाँ की जो मेन जो एसटी कम्युनिटीज़ हैं या एसटी कम्युनिटी के नेम जो है आपके सामने यहाँ पर लिखे हुए हैं, क्लियर। तो अब आते हैं हम कि ये संविधान की छठी अनुसूची यानी कि Sixth Schedule ये है क्या।
आपको पता है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि 5 अगस्त 2019 को Article 370 जो है इसको निरस्त यानी रिपील कर दिया गया। उसको रिपील करने के बाद देश में Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 लाया गया, जिसके तहत क्या हुआ, Ladakh को बिना विधायिका यानी कि बिना विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली के एक अलग से केंद्र शासित प्रदेश के रूप में मान्यता मिली। भाई ये कहते हैं कि आपने जम्मू एंड कश्मीर को तो बहुत कुछ दे दिया, अब वहां पर आप इंफ्रास्ट्रक्चर देखेंगे ना, बहुत तेजी से काम हो रहा है जम्मू कश्मीर के अंदर। अभी हाल ही के अंदर जम्मू कश्मीर के अंदर ट्रेन जो चलाई गई है वहां पर इलेक्ट्रिकल ट्रेन जो है वहां पर चला दी गई है। तो सोचिए किस लेवल पे वहां पर प्रोग्रेस हो रही है। तो कह रहे हैं कि यहाँ पर जो Ladakh के अंदर आप क्षेत्र देखेंगे ना तो एक बंजर क्षेत्र हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ इतना कुछ काम के लिए वो सब चीजें नहीं है। क्लियर। टूरिज्म जो है वो जम्मू कश्मीर के अंदर ज्यादा देखने को मिलता है। तो ये कह रहे हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिला ना अलग होके, तो हमारी जो मांग है उनका उनका भी ध्यान दिया जाए। इनकी स्पेशल जो रिक्वायरमेंट वो यही है कि हमारे लोगों का नौकरी, हमारे लोगों के लिए जो ज़मीन है या फिर हमारा जो कल्चर है उनको भी संरक्षित रखा जाए, इनका ये कहना है। अब अलग होने के बाद देखिए, अलग होने के बाद जो ABL है, KDC है, ABL ही है ना इनका नाम, ओके ओके, यहाँ पर है ना, हाँ, ABL और KDA, इन्होंने डिमांड की कि हमें क्या है आर्ट शेड्यूल सिक्स्थ के Sixth Schedule के अंदर हमें शामिल कर लिया जाए। अब Sixth Schedule जो है वो एक तरीके से असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इन राज्यों में जो जनजाति, जो ट्राइबल क्षेत्र है, वहां के प्रशासन से संबंधित प्रावधान इसके अंदर हैं। अब देखिए Sixth Schedule क्या है, एक बार थोड़ा सा मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, पहले तो इसकी परिभाषा समझ लीजिए। Sixth Schedule के अंदर क्या है, ऑटोनोमियस डिस्ट्रिक्ट या ऑटोनोमियस रीजनल काउंसिल ADC या ARC बनाई जाती हैं। इसको थोड़ा समझिए ये क्या होती हैं। देखिए ये आपके सामने जो है ये स्टेट बने हुए हैं, ठीक है, इसको मैं आपको समझाता हूँ। अब ये जो है आपके सामने हो गया राजस्थान। अब राजस्थान में Sixth Schedule लगाना है, फॉर एग्जांपल Sixth Schedule लगाना है। अब Sixth Schedule जो है पूरे स्टेट में ना लगकर, पूरे स्टेट में ना लगकर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एक छोटे से क्षेत्र के अंदर वहां पर Sixth Schedule लगा लिया जाएगा। अब क्यों लगा लिया जाएगा कि यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव या फिर कहेंगे कि एक तरीके से बहुत वेनरेबल लोग हैं कि भाई अपने जो, जो कस्टम है उनको बचा के रखना चाहते हैं। आपने देखा होगा कि यहाँ पर ईस्टर्न क्षेत्र के अंदर आप देखते हैं, ईस्टर्न के अंदर ये यहाँ पर आप देखिए हमारे देश के अंदर नर कंकाल पहनना एक तरीके से वो बैन, लेकिन यहाँ पर वो सब चीजें चलती हैं, नर कंकाल यहाँ पर चलता है। यहाँ की जो मान्यताएं हैं वो बहुत ज्यादा अलग है। तो ये अपने कस्टम में किसी के बाहर वाले का हस्तक्षेप नहीं चाहते, तो हस्तक्षेप नहीं चाहते तो कुछ कुछ जगह पे जैसे यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, ऐसे फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पर जो है वो एडीसी, एक जैसे कि ऑटोनोमियल डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एडीसी और एआरसी यहाँ पर बना दी गई। एडीसी एआरसी क्या है कि यहाँ के जो लोग हैं अपने हिसाब से अपना कानून बनाएंगे, अपने हिसाब से तलाक, अपने हिसाब से ही विवाह, जमीन को कैसे कंट्रोल करना है, कृषि कैसे करनी है, वहां पे स्कूल हो गया या फिर कोई भी सामाजिक निर्माण हो गया, तो वो सब चीज़ें वो है वहाँ के ही लोग डिसाइड करेंगे और बनाएंगे। वहाँ पर सरकार इनके ऊपर कोई भी हस्तक्षेप नहीं करती है। हाँ ठीक है, आप रह लीजिए, आपको जैसे रहना है आप खुशी खुशी यहाँ पे रहिए। तो ये Sixth Schedule बहुत बड़े व्यापक के तौर में क्या होता है, पावर देता है वहां पर। तो ये हो गया हमारे सामने क्लियर। अब इन इस अनुसूची के तहत यानी इस शेड्यूल के तहत क्या होता है, शामिल किए जाने पर Ladakh को जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन करने की शक्ति के साथ साथ भाई वहां के जो जनजाति जो लोग हैं उनका तो एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे करेंगे, लेकिन साथ ही साथ इनको क्या होगा, ये autonomous district council, autonomous regional council के द्वारा जो है वहां पर लोगों के लिए क्या कर सकते हैं, कृषि कृषि के लिए कोई कानून बनाना हो या फिर फॉरेस्ट मैनेजमेंट है उसके लिए कोई कानून बनाना हो, जो गांव है जो कस्बे हैं वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए या विरासत के लिए या विवाह या तलाक के लिए या फिर हम बात करें सामाजिक रीति रिवाजों जैसे ये जो विषय हैं इनके ऊपर कानून बनाना हो, ये सारी शक्ति जो है वो एडीसी और एआरसी के अंदर आती है। तो Sixth Schedule सिंपल भाषा में बताऊं तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पावर देता है एक जगह के लोगों को कि आप अपने हिसाब से अपना क्षेत्र चला लीजिए, आपके बाहर कोई यहाँ पर हस्तक्षेप नहीं करेगा। आपको कृषि के ऊपर कोई टैक्स लगाना है, आपको फॉरेस्ट मैनेजमेंट कैसे करना है, या फिर आपके क्षेत्र में से मिनरल्स कैसे बाहर जाने हैं, आप किसको वो लाइसेंस देना चाहते हैं, आपके यहाँ पर स्कूल कैसे बनेंगे, यहाँ पर आपको बिल्डिंग कैसे बनेगी, वो सारी चीज़ें जो है वो आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। बाहर से सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट भी आपके यहाँ पर कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेगी। तो ये Sixth Schedule बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, क्लियर। तो एडीसी और एआरसी जो है अनुसूचित जनजाति के, भाई ऐसा तो नहीं है कि वो वहां के लोगों को बना सकते क्या अनुसूचित जनजातियों के अंदर नहीं बना सकते क्या एडीसी और एआरसी? बेशक बना सकते हैं। और अपने द्वारा बनाए गए कानून को भाई एडीसी और एआरसी जो है वो कानून बनाएंगे और अपने द्वारा जो इन्होंने कानून बना दिया इनको भाई ये सही ढंग से लागू हुए या नहीं हुए इनकी निगरानी के लिए अधिकारी भी ये नियुक्त कर सकते हैं, इतनी इनके पास पावर होती है। और साथ ही साथ देखिए कितना इंपॉर्टेंट चीज है, ऐसे मामले जहां पर अपराध जो है वो मौत की सजा तक, भाई मौत मिलने वाली है, इसको मौत की सजा मिलने वाली है, डेथ पेनल्टी मिलने वाली है समझिए, या फिर इसको पांच साल से अधिक कारावास होने वाला है, इतना दंडनीय अपराध किया हुआ है, तो राज्य का जो राज्यपाल है वो क्या करेगा, एडीसी और एआरसी को भाई आप जो है वो देश के आपराधिक और नागरिक कानूनों के तहत जो है मुकदमा चलाने की शक्ति प्रदान कर सकता है राज्यपाल एडीसी और एआरसी को, इतनी पावर आ जाती है यहाँ पर। अनुसूचित ये जो ये अनुसूची जो है यानी ये शेड्यूल जो है वो एडीसी और एआरसी को भूमि का राजस्व एकत्र करने, टैक्स लगाने, धन उधार देने, व्यापार कैसे चलेगा वहां को व्यापार को रेगुलेट करने, उसके साथ साथ जो वहां के खनिज पदार्थ हैं उनका निष्कर्षण यानी कि एक्सट्रैक्शन, मिनरल्स को बाहर निकालना है उसके लिए लाइसेंस देना, लीज पर देना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं, स्कूल, बाजार, सड़कों और सार्वजनिक सुविधाओं स्थापित करने की भी शक्ति इनको मिल जाती है। तो आप देखिए एक तरीके से एडीसी और एआरसी बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाते हैं, वहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा स्वायत्तता मिल जाती है कि आप अपने अकॉर्डिंग अपना क्षेत्र चला लीजिए, कोई भी बाहर से इंटरफेयर नहीं करेगा। तो ये होती है एडीसी और एआर, मतलब कि Sixth Schedule. अब Sixth Schedule हो गया, ये Article 371 क्या है, क्या इसके अंदर वो पावर नहीं आती क्या? देखिए Article 371 जो है एक तरीके से Article 371 ए से लेके जे तक आते हैं। यहाँ पर ए से लेके जे तक मैं बताऊं तो ये देखिए आर्टिकल ए से लेके जे तक आते हैं। हर एक जो ये क्लोज जोड़ा गया है वो अलग-अलग स्टेट के लिए, ए जो है वो नागालैंड के लिए है, बी जो है वो असम के लिए है, या Article 371 सी जो है वो मणिपुर के लिए है, डी जो है वो तेलंगाना के लिए है, ई जो है वो आंध्र प्रदेश के लिए है, एफ जो है वो सिक्किम के लिए है, Article 370 जी जो है वो मिजोरम के लिए है, Article 371 एच जो है वो आंध्र प्रदेश अरुणाचल प्रदेश के लिए है, Article 371 आई जो है वो गोवा के लिए है, 371 जे जो है वो कर्नाटका के लिए। तो यहाँ पर अलग-अलग बोले गए हैं, ए से लेके जे तक आते हैं। ऐसे ही कहा गया है Article 371 एक और क्लोज जोड़ दिया जाएगा अमेंडमेंट के माध्यम से कि भाई एच आई जे के के जोड़ दिया जाएगा, जिससे क्या होगा कि ये एक तरीके से कह देंगे कि Ladakh के लिए है। तो यहाँ पर बोली गई है, अभी ये नहीं कहा गया कि हम उनको डाल ही देंगे, हाँ आश्वासन दिया है कि आने वाले टाइम में शायद हम आपको Article 371 दे सकते हैं, ये Amit Shah जी के द्वारा बोले गए हैं। अब ये Article 371 होता क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको समझ में आ गया कि Article 371 ए से लेके जे तक है, हर एक का क्लोज जो वो अलग-अलग स्टेट के लिए दिया गया है। इसमें भी देखिए स्पेशल प्रोविजन है कुछ स्पेसिफिक स्टेट्स के लिए, वहां के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं कि भाई अपने धर्म के अकॉर्डिंग या फिर अपने सोशल ग्रुप को एक तरीके से संरक्षित रखना चाहते हैं, चाहते हैं कि हम हमारे अकॉर्डिंग से वहाँ पर काम करें, ऑटोनॉमी उनको दी जाए बिना बाहर के इंटरफेयर के, यानी बाहर बोले तो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के इंटरफेयर के हम हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन है अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं, तो सरकार वहाँ पर वो अनुमति देती है Article 371 के तहत। अरे सर वही चीज़ तो Sixth Schedule दे रहा था, वो भी तो यही बोल रहा था कि स्टेट का या सेंटर का इंटरफेयर यहाँ ना हो। Article 371 भी यही बोल रहा है कि स्टेट का और सेंटर का इंटरफेयर ना हो। देखिए दोनों ही सेम है, लेकिन पावरफुल कौन सा है? पावरफुल भाई साहब Sixth Schedule है। Sixth Schedule बहुत ज़्यादा पावर देता है, लेकिन Article 371 इतना पावरफुल नहीं है। हाँ थोड़े बहुत उनको पावर दे दी जाएगी, आप हाँ सड़क बना लीजिए, ये छोटी मोटी चीज़ें आप कर लीजिए, वो सब चीज़ें आ जाती हैं, लेकिन इतनी पावर नहीं देता कि आप डेथ पेनल्टी है तो उसके ऊपर कानून बनाएंगे, या फिर कृषि के ऊपर कर कैसे लेना है वो कानून बनाएंगे, ये सब चीज़ें वहाँ पर नहीं आती हैं। ये सब चीज़ें सरकार देखती है बाहर की, बाहर मतलब सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट देखती है वहाँ पर। Article 371 के तहत Article 371 जो है वो एक तरीके से यहाँ पर देखिए, ये थोड़ा सा क्या है कि हिंदी में मैंने जो यहाँ पर ट्रांसलेट किया वो कभी-कभी गलत हो जाता है, तो थोड़ा सा इंग्लिश में भी आप देख लीजिए, यहाँ पर थोड़ा अलग बना हुआ है। देखिए special provision under Article 371 would allow protection, भाई अलो करते हैं प्रोटेक्ट करने के लिए, और एक्सटेंड भी हो सकते हैं भाई पॉपुलेशन ऑफ Ladakh, भाई Ladakh को प्रोटेक्ट करना है उसको थोड़ा और ज़्यादा एक्सटेंड भी किया जा सकता है कि भाई हाँ थोड़ी बहुत और पावर दे देंगे, लेकिन while stopping short of wide spread, भाई जितनी आपको आज़ादी दी जाती है ऑटोनॉमी के नाम पर एडीसी और एआरसी में, Sixth Schedule के अंदर, उतनी आपको नहीं मिलेगी 371 में। हाँ, थोड़ी बहुत ले लीजिए लेकिन ज़्यादा नहीं देंगे। तो ये है सिंपल भाषा में Sixth Schedule ज़्यादा पावर देता है, 371 कम देता है। क्लियर हुआ? जब संविधान में जब संविधान पहली बार लागू हुआ था तो Article 371 अकेला खड़ा था, जिसके तहत कुछ क्षेत्रों के लिए जैसे महाराष्ट्र और गुजरात में विकास बोर्ड का निर्माण करने की आवश्यकता थी, ताकि वहां के समग्र विकास और सरकारी व्यय की आवश्यकता का आंकलन किया जा सके। तो यहां पर क्या आ गया, Article 371 के तहत वहां पर एक विशेष प्रावधान दिया गया। जैसे जैसे नए राज्य बनते गए अधिक से अधिक विशेष प्रावधान वहां पर पेश किए गए। क्लियर, जैसे कि मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर बता दिया है। ओके, Article 371 तहत के तहत नागालैंड के संबंधित जो प्रावधान है ए के तहत Article 371 ए में जो है वो नागालैंड के अंदर आता है, जिसमें संसद ऐसे कोई कानून नहीं बना सकती जो नागाओं की जो सामाजिक, धार्मिक और प्रथागत कानूनी प्रथाओं या फिर राज्य विधानसभा की सहमति के बिना भूमि के हस्तांतरण और स्वामित्व को प्रभावित करते हैं। मतलब सिंपल भाषा में बोलें कि स्टेट सेंटर गवर्नमेंट जो है अगर वहाँ के लैंड से रिलेटेड कोई भी कानून बना रही है नागालैंड में नागाओं के लिए जो वहाँ पर Article 371 लगाया गया है, ये भी ऐसे होते हैं पूरे पूरे स्टेट में ना लगाकर एक जगह पे लगा दिया 371, एक दूसरी जगह पे 371 लगा दिया, तो एक अलग-अलग जगह पे लगा दिया जाता है। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि अगर यहाँ पे 371 Article है, यहाँ के लोग अपने हिसाब से चीज़ें चला रहे हैं, तो यहाँ पे लैंड से रिलेटेड कोई भी कानून बनाना है तो ये जो स्टेट से पहले तो सेंटर को पूछना पड़ेगा कि भाई यहाँ पर इंटरफेयर करें कि ना करें। क्लियर हुआ? और साथ ही साथ जो ये 371 यहाँ लगाया गया तो यहाँ के जो लोग हैं वो अपने सामाजिक, धार्मिक और जो उनका कल्चर है उस हिसाब से वो सब चीज़ें वो कर सकते हैं। जैसे कि नॉर्थ ईस्ट में क्या होता है कि हम देखने को मिलता है नर कंकाल जो है वो पहनते हैं वहाँ पर, जो एक तरीके से भारत में आप और कहीं देखेंगे तो वो सब चीज़ें नहीं पहनते हैं ना। तो ये सब चीज़ें हमें यहाँ पर दी जाती है। Sixth Schedule में आ जाता है वैसे देखा जाए तो। Article 371 जी जी के तहत क्या है, मिजोरम में मिजो लोगों के लिए भी इस तरीके की सुरक्षा प्रदान की गई है। Article 371 बी और सी में असम और मणिपुर रिस्पेक्टिवली, मतलब कि आर्टिकल बी जो है असम के लिए, आर्टिकल सी जो है वो मणिपुर के लिए आ जाता है हमारे से। विधानसभा में विशेष समितियों के निर्माण, भाई समय स्पेशल कमेटी जो बनाई जाए उनकी अनुमति देता है। इन समितियों को क्रम से आदिवासी क्षेत्रों और पहाड़ी क्षेत्रों में चुने गए विधायक जो है उसके अंदर शामिल होते हैं, बाहर से कोई नहीं होता, वहां के ही आदिवासी द्वारा जो चुने गए जो विधायक हैं उसके अंदर शामिल होंगे। सिक्किम विधानसभा में जनसंख्या के विभिन्न वर्गों के अधिकारों और हितों को वहां पर रिजर्वेशन प्रदान की गई है। विशेष रूप से नागालैंड, मणिपुर, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा के लिए विशेष प्रावधान इनमें से प्रत्येक राज्य के आधिकारिक तौर पर बनने के तुरंत बाद पेश किए गए थे। मतलब जब आप देखेंगे ना Article 371 जब इनको दिया गया था तो जब ये स्टेट बन गए थे, जब ये राज्य बन गए थे, तब उनके तुरंत बाद इनको पेश किया गया। अगर अगर देखिए, अगर Ladakh के अंदर विशेष प्रावधान यानी कि Article 371 दिया जाता है तो ये स्टेट का यानी कि ये जो देश का पहला एक ऐसा यूनियन टेरिटरी होगा जहां पर केंद्र शासित प्रदेश होते हुए यहाँ पर 371 Article दिया गया। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे सामने हो जाता है एक तरीके से।
शाह ने कथित तौर पर अमित शाह जी के द्वारा बोला गया कि जो Ladakh के जो प्रतिमंडल है, प्रतिनिधिमंडल है, रिप्रेजेंटेटिव, उनको आश्वासन दिया गया कि सरकार जो है पहाड़ी परिषदों के, परिषदों के माध्यम से स्थानीय लोगों का प्रतिनिधित्व और भागीदारी सुनिश्चित करेगी और सार्वजनिक रोजगार में 80% तक का आरक्षण प्रदान करने को तैयार है। एक तो देखिए Ladakh के अंदर लोकसभा के अंदर एक ही सीट आती है, लोकसभा में एक ही सीट आती है। वो बोल रहे हैं भाई साहब एक काम करिए ना, आप दो कर दीजिए, राज्यसभा में हमारे पास कुछ नहीं है, राज्यसभा में आप एक कर दीजिए। तो कहीं कह रहे हैं कि कुछ तो दीजिए हमें ताकि हमारा रिप्रेजेंटेटिव हो वहां पर। देखिए अगर कहीं पर भी कुछ लोग हैं, मतलब देखिए किसी क्षेत्र के अंदर लोग रह रहे हैं, अगर वहां का कोई रिप्रेजेंटेटिव ही नहीं है, वहां के बस लोग रह रहे हैं, सेंटर उनके ऊपर सिर्फ और सिर्फ सीधा प्रशासन कर रही है, शासन चला रही है, कानून बना रही है, ये लोग उसमें रह रहे हैं, तो सेंटर इनके ऊपर इतना ध्यान देगी नहीं, क्योंकि यहाँ पर कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा। रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा तो यहाँ की बातें जो है, यहाँ की जो समस्याएं हैं वो पार्लियामेंट तक कैसे लेके जाएंगे। तो ये बोल रहे हैं कि हमें कम से कम लोकसभा के अंदर दो सीट तो दे दीजिए, राज्यसभा में एक सीट दे दीजिए। तो ये अपनी मांग ऐसे उठा रहे हैं जो कहीं ना कहीं जायज भी लगती है। उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक है Article 371 ये क्या है ये समझ में आ गया, Sixth Schedule क्या है ये समझ में आ गया होगा, क्यों ये मांग उठा रहे हैं ये भी समझ में आ गया होगा। अगर ये सब चीज़ें समझ में आ गई हैं तो मुझे कैसे समझाएंगे। ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और शेयर भी कर सकते हैं इस वीडियो को। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.